C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा साथ की उर्दू की पाठ्थे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम पत्थर का सूप कहते हैं के आईरलेंड में किसी जमाने में एक बूढ़ा रहता था वो था बड़ा अकलमंद वो एक बार दूर दरास के सफर पर रवाना हुआ उसके पास जो कुछ था सब खत्म हो गया अब तो वो भूका रहने पर मजबूर था उसकी समझ में कुछ नहीं आता था कि क्या करे और भूक थी कि बराबर बढ़ती जा रही थी इधर बारिश होनी शुरू हुई तो रुखने का नाम नहीं लेती थी बहुत बारिश पर रही है एक कपड़री भीग गए कहा जाओं इतनी रात है है सामने मकान है करीब जाकर देखता हूँ वाह ये तो शांदार मकान है एक क्या करो हम्मत करके अंदर चला ही जाता हूँ चलो चलो वो हिम्मत करके मकान के करीब चला गया अरे यहां कोई रहता है अरे यहां कोई रहता है दर्वाजा खुला ये रसोई घर था बावर्ची ने कहा जी कहिए यह बावर्ची खाना है आपको मुझसे क्या काम है जी माँ बहुत भूखा हूँ मुझे कुछ खिलाओ मुझे भी बहुत काम है अभी मुझे खाना बनाना है मालिक के आने का वक्त हो गया तुम यहां से भाग जाओ देखे मुझे अपने कपड़े सुखा लेने दो देखते नहीं मारे सरदी के थर थर कांप रहा हूँ मैं बहुत थक्या हूँ जरा मेरे उपर रहम करके मुझे इतनी इजाज़त देदो कि तुमहरे चूले के सामने बैठ जाओ बस मैं थोड़ी दर ही बैठ हूँगा ठीक है ठीक है तो तुम चूले के बाद बैठ जाओ लेकिन देखो मेरा वक्त खरा मत करो चूप चाप बैठो चलो शुक्रिया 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 इधर से मी सुखा लो उधर से मी सुखा लो वो बुढ़ा शुक्रिया कहकर आग के पास बैठ गया आग तेज तो थी ही, उसके कपड़े सूख गए और उसके बदन में गर्मी आई अब उसकी भूख और बढ़ गई आखिर उसने अपने दिमाग पर जोर डाला और उसकी समझ में एक तरकीब आई क्या करूँ, कपड़े तो सूख गए, मेरी तो भूख और बढ़ गई है कोई तरकीब लगानी होगी ए भाई, क्या है, ए भाई, क्या तुम जानते हो, मैं बहुत अच्छा बावर्ची हूँ मैं बहुत अच्छा सूप तयार कर सकता हूँ इसमें खर्च भी कम होता है, और इसे पत्थर से तयार करते हैं क्या, पत्थर का सूप, भाई, मैंने तो ऐसे सूप का नाम कमी नहीं सुनो भाई, सुनो, तुम कैसे बनाते हो ये सूप अरे इसमें क्या मुश्किल है, मैं आभी तुमको सिखा देता हूँ, फिर तुम भी पकाते रहना तो ठीक है, ठारो ये लो हांडी और ये लो पानी बढ़, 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 बद, बढ़, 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 बढ़ बड़ा मुज़ेदार सूफ है बन जरा नमक परेगा तुम तो जानती हो नमक तो हर खाने में होना जरूरी है यह मेज पर सब्जी रखी है ना हाँ सब्जी है इच भी डाल देता हूँ हाँ ठीक है डाल दो बड़ा अच्छा सूफ तयार होने वाला है बज जरा सा लहसुन और प्याज बढ़ेगा तुम इसे देखते रहो है ठीक है देखो देखो कहीं जयाद आना पर देखो ना मैं अभी प्यास और ल हलहा इंगो। ये लोंग दacı कि लओं है जाल देता हूं इस बस अभी हुआ जाता है वा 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 कितना अच्छा सूप तयार हुआ है बज़रा इसे चलाने की जरूरत है चलाओ चलाओ बावर्ची भी बड़े गौर से हांडी को देख रहा था वो सोच रहा था अगर ये सूप अच्छा हुआ तो मैं इस तरकीब से पत्थर का सूप पका कर लोगों को दिखाऊंगा और सब को हैरत में डाल दूँगा और लोग मेरा सूप पीने के लिए दूर दूर के मुलकों से आया करेंगे ए भाई बावर्ची भाई बाई सूप तो अच्छा है अलबत तो पतला है इसलिए अगर तुम्हारे पास कुछ आठा हो तो मुझे दे दो इसमें डाल कर सूप को गाला करूंगा क्यों नहीं क्यों नहीं अभी लाया है यहां यह आटा मैं डालता हूं ति मुझे पक का यकीन है कि तुमना ऐसा सूप चखा भी नहीं हो रहा है और मुझे तो हैरत है कि पत्तर का सूप भी तयार हो सकता है मगर सुनो अब क्या कसर रह गई इसमें अरे बावर्ची भाई इस वक्त कहीं जरा सा मक्षन और बूंद भर दूद होता तो हम यह पत्तर का सूप बाध्शा को भी पेश कर सकते थे बाध्शा को ठेहरू ठेहरू मेरे पास मक्षन और दूद दोनों हैं ठेहरू इतना शांदार सूप तयार हो रहा है और देखो किसे और चीज़की जरूरत हो तो बताओ हां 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 क्या बस जरा से सबर की जरूरत है अब तुम देखना कितने मज़े की हांडी तयार होती है अरे आप तो तमाम रों सोई में हांडी की खुश्बू फैल रही है और वो भी पत्थर के सूप की अरे ये कोई हैरत की बात नहीं है मैं तुमको कमाल तो अब दिखाता हूं मैं हांडी में से ये पत्थर निकाल रहा हूं ये पत्थर जों कत्यों मौजूद है ए ये देखाँ वाँ ये तो कमाल हो गया चलो मिलके आदा आधा सूप पिएंगे वाँ पत्थर का सूप बुढ़े ने वो पथर बावर्ची को दे दिया दोनोने आधा आधा सूप पिया बावर्ची को खुब मजा आ गया बुढ़े ने भी खुब डट कर सूप पिया पथर का सूप पथर का सूप पत्थर का सूप नई दिल्ली भारत